नमस्कार, आप देख रहे हैं Boldsky, मैं हूं आपके साथ पूजा वशिष्ठ। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि पर नहाय खाए के साथ छठ महापर्व का आरंभ हो जाता है और अगले चार दिनों तक इसकी धूम रहती है। छठ पूजा पर छठ व्रती जोर शोर से छठी मैया की पूजा करते हैं और इस व्रत का पूर्ण फल प्राप्त करते हैं। छठ महापर्व के तीसरे दिन डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाता है और चौथे दिन उगते सूर्य को अर्घ देकर इस व्रत का समापन होता है। आपको बता दें, ये अर्घ पानी में खड़े रहकर दिया जाता है और इस दौरान ध्यान देने वाली बात यह है कि जो भी छठ व्रती सूर्य को अर्घ देते हैं वो कमर तक पानी में डूबे होते हैं। ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि आखिर कमर तक पानी में रहकर ये अर्घ क्यों दिया जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार छठ महापर्व की शुरुआत महाकाल से मानी जाती है। भगवान सूर्य के आशीर्वाद से कुंती को कर्ण नाम के एक पुत्र की प्राप्ति हुई, जिसे सूर्य पुत्र के नाम से जाना गया। भगवान सूर्य की वजह से कर्ण को कवच और कुंडल प्राप्त हुए और वो सूर्यदेव के समान ही तेजस्वी, बलशाली और महान योद्धा बने। बताया जाता है कि जल में कमर तक खड़े रहकर सूर्यदेव की पूजा की परंपरा कर्ण ने ही शुरू की थी। कर्ण हर रोज घंटों तक कमर तक पानी में खड़े होकर सूर्य की उपासना करते थे और उनको जल अर्पित करते थे। इसलिए आज भी छठ के तीसरे और चौथे दिन कमर तक जल में खड़े होकर सूर्य को अर्घ देने की परंपरा चली आ रही है। महाभारत काल में एक और कथा छठ व्रत के नाम से मिलती है। जब कौरवों से जुए में पांडव सारा राजपाट हार गए थे, तब पांडव पत्नी द्रौपदी ने छठ महाव्रत किया था और इस व्रत के प्रताप से पांडवों को उनका पूरा राजपाट वापस मिल गया था। फिलहाल इस जानकारी में इतना ही। ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल Boldsky सब्सक्राइब करें।